नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। आज अपने कार्यक्रम में हम आपको ले चलेंगे एक ऐसे महाद्वीप की ओर जिसका भारत के साथ तो बहुत गहरा रिश्ता रहा ही है, लेकिन उसका रिश्ता लड़ाई के तौर पर उपनिवेशवाद, कॉलोनियलिज्म से बहुत गहरा रहा है। बहुत लंबा दौर वहां गुलामी का, नस्लवाद का रहा है। अफ्रीका की बात करेंगे हम। अफ्रीका में कुछ देश लगातार चर्चा में रहते हैं, वह चर्चा में रहते हैं युद्ध के लिए, हिंसा के लिए, भुखमरी के लिए, बेहद बदहाली के लिए। आखिर ये जो युद्ध चल रहे हैं, इन युद्धों का जो सिलसिला है, इसके पीछे की कहानी क्या है? क्या वजह है कि इतना बड़ा महाद्वीप जो संसाधनों से संपन्न है, जहां तेल है, प्राकृतिक संपदाएं बहुत जबरदस्त हैं, वहां पर इतनी महामारी, इतनी भुखमरी और इतना युद्ध क्यों है? इस पर हमारे साथ बात करेंगे NewsClick के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, आपसे हम जानना चाहेंगे कि इथोपिया में जिस तरह से दृश्य बदल रहा है, और ख़ास तौर से इथोपिया इसलिए भी हम सबके लिए बहुत अहम है क्योंकि 2019 में वहाँ के जो नेता हैं Abiy Ahmed, उनको नोबेल पीस पुरस्कार मिला था। सम्मानित इसलिए किया गया था कि उनके जो प्रयास थे पूरे के पूरे इलाके में शांति लाने के, उसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया था। आज इथोपिया दोबारा गृह युद्ध और बहुत ही भीषण दौर है जिस पे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय चिंता जता रहा है। आखिर इथोपिया में हो क्या रहा है, कैसे हम उसे देख सकते हैं वहां के चल रहे घटनाक्रम को?
पहले दो चीज आपसे मैं जिक्र करना चाहूंगा। एक तो है जंग की जो दौर अफ्रीका में आप बात कर रहे हैं, एक कॉलोनियलिज्म की देन है, क्योंकि उन्होंने राष्ट्रों को वहां पर निर्माण नहीं किया था, मैप में लकीर खींच के बंटवारा किया था कौन किसके हिस्से में जाएगा। तो ये बंदरबाट जो अफ्रीका के साथ उन्होंने किया था, आज आज वही फल है कि राष्ट्र निर्माण में काफ़ी सारे बाधाएं हैं जिसमें भी कॉलोनियल देश उस पर खेल रहे हैं। मत भूलिएगा, दो महायुद्ध पिछले सदी में जो हुई है, सिर्फ दो छोटे जगहों को लेकर फ्रांस और जर्मनी के बीच में, जिसे अल्सेस लोरेन कहते हैं, उस पर दो महायुद्ध दुनिया में हुई है। तो ये कोई मामूली बात नहीं है कि नए देश जब अपना निर्माण करना चाहते हैं उस पर काफ़ी बाधाएं होती है, ख़ास तौर से जब ऐसे देश उस पर शिरकत करते हैं जिनकी और स्वार्थ ये है कि तेल कहाँ है, खनिज पदार्थ कहाँ है, और अफ्रीका उसका शिकार है।
अब इथोपिया की बात कर रहे हैं। इथोपिया में लंबे अरसे की जो लड़ाई चल रही थी, जिसके आपने जिक्र किया, वहाँ पर हेले सिलासी जो अपने आप को मानते थे उस वक्त कि हम तो सबसे पुराना राज करने वाले हैं, हमारा पुरुषो पुरुषोत्तम जो क्या कहते हैं उसको,
मतलब हमारे पूर्वज जो हैं।
हाँ, हमारे पूर्वज जो है हज़ारों साल से यहाँ पर इथियोपिया पे राज कर रहे हैं, उनको हटा के वहाँ मिलिट्री एक कू हुआ था। इसके बाद से वहाँ पर अलग अलग इंटरवेंशंस रही है। वहाँ पर पहले वामपंथी मिलिट्री कुछ जो पावर कैप्चर किए थे, वामपंथी नज़रिए से देश को बढ़ाना चाहते थे। उन्होंने स्टेट का एक बहुत बड़ा भूमिका, सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का एक भूमिका लिया था। सोवियत यूनियन से उनके रिश्ते अच्छे थे और उसके खिलाफ बहुत सारे इंटरवेंशंस बाहर से शुरू हुआ, america जिसके पीछे था, और आखिर वहाँ पर जो अलग अलग शक्तियाँ थी उसके वहाँ पर सिविल वार की स्थिति पैदा हुई और सोवियत यूनियन के पतन के बाद वहाँ पर भी मैं जो उस वक्त मेंगुस्ती की सरकार थी वो गिरी और वहाँ पर जो लोग सत्ता में आए वो 30 साल करीब करीब वहाँ पर राज कर रहे थे और उसको ज़िनावी वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे, उसके बाद 2012 में उनकी मौत हुई थी।
जी। इक्यानवे से लेकर तब तक उनका काम।
इक्यानवे से उनके उस वक्त इतना तीव्र संघर्ष नहीं था, पर इसके पीछे भी एक वजह ये था कि वहाँ पर Tigray जो एक छोटा सा, उनके हिसाब से छोटा सा माइनॉरिटी है, वह सात परसेंट उनकी प्रतिशत उनकी ये है परसेंटेज पॉपुलेशन में है, वो लोग सत्ता में इसीलिए हासिल हो पाए थे, उन्होंने दूसरों को अपने साथ रखा था। Abiy Ahmed जो आए हैं पिछले तीन साल, जिसको आपने कहा कि जिनको पुरस्कार भी मिल चुका था, इरिट्रिया की एक बहुत लंबी चलती हुई संघर्ष था, उसको उन्होंने स्वीकार कर लिया था कि इरिट्रिया अलग हो गया, बाकी हिस्सा है।
जी। मतलब इथोपिया का जो एक हिस्सा इक्यानवे से जो अलग हुआ था।
हाँ, और इरिट्रिया की संघर्ष बहुत पुरानी है, आज की नहीं है और सिर्फ इक्यानवे की नहीं, उसके पहले से उनकी लड़ाई चल रही थी। और एरिट्रियन लिबरेशन जो कहते हैं उसमें भी कुछ वामपंथी शामिल थे, तो एक बहुत बड़ा लंबा संघर्ष रहा है। तो ये Tigray के जो फोर्सेस थे जिन्होंने 91 में कब्जा किया था, इनकी इनकी सरकार को हटा के, मेंगुस्तु की सरकार के हटा के, ये Tigray दूसरों को लेके सत्ता में हासिल थे।
और यही एक वजह थी कि वहाँ पर काफ़ी लोगों को इसमें नाराज़गी थी कि हम सत्ता में नहीं है, ये सत्ता चला रहे हैं, अपने इलाके का तो इस पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हमारे इलाके में नहीं हो रहा है। तो इसीलिए जो दूसरे एथनिसिटीज़ है वो नाखुश थे और इसके वजह से Abiy Ahmed सत्ता में आए और वही फिर से लड़ाई शुरू हुई है। Tigray अपने और कुछ मित्रों को लेके Abiy Ahmed के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं। पर इसके पीछे ये भी देखना पड़ेगा, इथोपिया पिछले तीस साल से america का पिट्ठू रहा है और somalia में इथियोपिया के ज़रिए america ने इंटरवीन कर चुका है। somalia के गृह युद्ध तो नहीं, somalia के वहाँ पर सरकार को ख़त्म करना, ये कह के कि यहाँ पर बहुत इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट हैं, इसको कह के somalia को एकदम नष्ट कर देना, सत्ता वहाँ पर किसी की है ही नहीं इस वक्त। तो स्टेट का जो डिस्ट्रक्शन कह सकते एक जो हुआ है उस पर इथियोपिया बड़े पैमाने पे उस पर शिरकत किया है।
मतलब आप, आपके हिसाब से इथोपिया जो कर रहा था sudan और बाकी आसपास के देशों पर, america के कहने पर या उसके उकसावे पर, तकरीबन वही स्थिति अभी इथोपिया की है, क्योंकि इथोपिया से जो खबरें आ रही हैं उसे लग रहा है Tigray काफ़ी जो उनकी संगठन है वो काफ़ी शक्तिशाली हो गया है। संयुक्त राष्ट्र ने भी हस्तक्षेप करके सीज फायर की बात की है। और इधर जब हम और आप बात कर रहे हैं उस समय फेसबुक ने भी उसी Abiy Ahmed के स्टेट्समैन को हटाने की बात की है, जिसमें उनका कहना है कि बहुत हिंसा को भड़काने वाले कथन कह रहे हैं, खून का बदला खून से लेंगे की तर्ज पर बातचीत चल रही है।
इसको अगर समझ समझ समझने की कोशिश करें तो पहली बात तो ये है कि जब तक बाहरी ताकत इन सब देशों में हस्तक्षेप करना नहीं रोकेंगे तब तक ये लड़ाई बंद नहीं हो सकती। इथियोपिया को अपने इस्तेमाल किया औजार के रूप में पूरे Horns of africa में फैल के वहाँ पर somalia के अंदर इंटरवेंशन करना, खुद इथियोपिया के अंदर तो इंटरवेंशन था ही, sudan के अंदर इंटरवेंशन करना, ये मत भूलिएगा, sudan के अंदर भी जो इंटरवेंशन है उसमें भी इथियोपिया के इस्तेमाल america ने किया है। साउथ sudan को अलग कर दिया sudan से, उसकी लड़ाई चल ही रही है। बशीर इस वक्त बशीर को हटा के अब बुरहान मिलिट्री, उसमें बुरहान आए हैं।
मिलिट्री को हुआ है जी,
बुरहान आने के बाद उन्होंने फिर कू किया है, कह के हमने जो समझौता किया था सिविलियन ताकतों के साथ उससे हम नज़र, उसको हम नहीं मानते। तो ये जो लड़ाइयाँ चल रही है इसके पीछे america की जो हाथ है, जब तक ये चलता रहेगा, और अभी तो साफ है सीआईए के काफ़ी दस्तावेज निकल चुके हैं, america के इंटरवेंशन इथोपिया में कैसे हुआ, somalia में कैसे हुआ, sudan में कैसे हुआ, और इन सब चीज़ों में इथोपिया को कैसे इस्तेमाल किया गया है, ये सब हमारे सामने है। और इसको देखते हुए मुझे लगता है कि सबसे सबसे जो बड़ी बात है कि यहाँ पर तभी आप शांति की बात कर पाएंगे जब सब देश मिलके कोशिश करें यहाँ शांति हो। अगर ये कहेंगे कि आपकी जीत मेरी हार, अगर इथोपिया चीन से बात करता है तो मेरी हार हो जाएगी, तुरंत इस सरकार को गिराना है। अगर आपका ट्रेड संबंध बढ़ाना है तो हमारे साथ बढ़ाएं, हमें खनिज पदार्थ दे, हाँ, हम माइंस हमारे पास हो, sudan की तेल हमारे पास हो, साउथ sudan इसीलिए अलग हुआ है।
बाकी लोगों से बात नहीं करें।
तो ये जब तक चलेगा, ये बंदर बांट की राजनीति जो शुरू हुई है 300 साल पहले अफ्रीका में, वो अभी भी अगर चलता रहे नए स्वरूप में, तब तक ये चीज़ें सॉल्व करना संभव नहीं है।
जी।
और यही वजह है कि पूरे Horns of Africa में, जिसकी तस्वीर हमारे सामने यहाँ है, आप देख सकते हैं हर जगह पे लड़ाई चल रही है, हर जगह पे राष्ट्र, वहाँ पे जो ढांचा है, राष्ट्रीय ढांचा है, वो टूटने नज़र आ रहे हैं।
जी। जी। हम्म।
sudan में ऑलरेडी सिविल वार की वजह से साउथ sudan अलग हो गया, वो खनिज रिच था, उसमें तेल और गैस थे तो अलग कर लिया। अब sudan को अब्राहम एकॉर्ड के साथ जोड़ने की कोशिश है। ये चीज़ें इसलिए है कि आप देखते हैं कि जिसको कहते हैं red sea की अगर अब नज़र मारे, अब देखें हमारे यहाँ जो मैप है उसमें देखें तो red sea पर कैसे america की कब्जा बरकरार रह सकती है, यही कोशिश है। एक और सऊदी अरबिया,
लेकिन क्या आपको लगता है कि ये जो अभी हिंसा का दौर है या तख्ता पलट या जो कू हो रहे हैं, इसमें red sea एक अहम भूमिका अदा कर रहा है कब्जे के लिहाज से, या बाकी जो आस पड़ोस के तमाम देशों में हस्तक्षेप है? क्योंकि आसपास के साथ देशों में लंबे समय से उथल-पुथल का दौर रहा है, हमने देखा है कि आस पड़ोस के देशों में क्या करते रहे। तो इस समय का जो हस्तक्षेप है, इस तम, इस समय जो हम बात कर रहे हैं, जिस तरह का हिंसा का दौर है, इसका क्या कोई डायरेक्ट कनेक्ट आपको red sea से दिखाई देता है?
देखिए इथोपिया सबसे वहाँ पर मजबूत देश मानी जाएगी क्योंकि सबसे बड़ा है, और अगर देखें तो उसका पोटेंशियल इस इलाके में सबसे ज़्यादा है देश के तौर पे। तो इथोपिया कौन कंट्रोल करेगा, ये एक अहम बात है, क्योंकि तब जो है आप इस जिसको Horns of Africa कह सकते हैं उस पर कब्जा आप बरकरार रख सकते हैं। somalia तो विध्वस्त हो ही चुका है, sudan किस रास्ते पे जा रहा है पता नहीं। तो इथोपिया को कंट्रोल करना इसीलिए ज़रूरी है, तब आपका उस रीजन पे कंट्रोल होगा और red sea पर कंट्रोल होगा। red sea आप जानते ही हैं, इंडियन ओशन को कनेक्ट करता है मेडिटेरेनियन से।
जी, स्विस कैन, कैनाल के ज़रिए।
सुएज के, swiss canal के बाद red sea आता है, मेडिटेरेनियन से, से अब चलना शुरू करें तो दुनिया के लिए नहीं पर यूरोप के लिए ये बहुत अहम की अहमियत रखती है। और इसीलिए america चाहते हैं कि चाहे वो स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज हो, ऊपर जो है ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में, ये तो स्ट्रेट्स आपका जो ये red sea जो आपका यमन, सऊदी अरेबिया एक और, और दूसरे ओर somalia, इथोपिया, sudan, ये सब है।
sudan, जी।
तो इस इन तीन देशों के इसीलिए भी अहमियत है कि ये red sea के उस कॉरिडोर का africa पार्ट कंट्रोल करता है। और वेस्ली क्लार्क की पुरानी बात है जो उनको उन्होंने उनको एक जनरल ने मैप दिखाया था कौन कौन मुल्कों को america टेक ओवर करना चाहते। मेरे ख्याल से 2001 या 2 में था जब उन्होंने ये देखा तो उस उन मुल्कों को अगर आप देखें तो उसमें तीन तो Horns of Africa में है, चौथा इथोपिया है, इथोपिया है।
चौथा इथोपिया,
लेबनान, लीबिया का तो आप जानते ही क्या हुआ है, ध्वंस कर कर दिया गया क्योंकि गद्दाफी एक अफ्रीकन यूनियन में एक अहम भूमिका अपना निभा रहे थे।
जी। सबको सबको आ, साथ रखने में और और एक मजबूत आवाज़ के तौर पे फंड भी थे।
साथ रखने पर उनके उनके पास अड उनके पास तेल भी था, इसीलिए वो अफ्रीकन यूनियन को फंड भी कर सकते थे। तो वो ख़त्म हो गया तो अफ्रीकन यूनियन की अहमियत हट घट गई है। अब जो है तीन मुल्क बचता है Horns of Africa में, इन तीन मुल्कों के हस, क्या हसर हो रहा है आपके सामने है। और उस वक्त अभी इथोपिया भी उसमें शामिल है। और इथोपिया क्यों शामिल है, इसके पीछे यही है कि जो इथोपिया को कंट्रोल करेगा वो Horns of Africa को कंट्रोल करेगा।
और तकरीबन सारे ही देशों में सरकार के तौर पे, सेंट्रल गवर्नमेंट के तौर पे या सेंट्रल पावर के रूप में जो लोग भी रहे हैं उनको लगातार हटाकर एक के बाद एक कू की भी परंपरा रही है। और अभी इथोपिया में जो लग रहा है कि दृश्य जो दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह की खबरें आ रही हैं कि हिंसा का दौर लंबा चलने वाला है, आपको क्या लगता है कि आगे का रास्ता इथोपिया केंद्रित क्या हो सकता है?
देखिए, आगे का रास्ता तो बताना मुश्किल है, वहाँ के लोग ही निर्धारित कर सकते हैं। हम यही कह सकते हैं कि इस तरह देशों को अगर बाहर से आप कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, ये तो एक दूसरों को लड़ाएंगे, तो इन देशों की सेंट्रल गवर्नमेंट की अस्तित्व खतरे में पड़ता है। और वही चीज़ Horns of Africa में लगातार एक दूसरे देशों में भी देखने को मिलता है। इस वक्त ये गृहयुद्ध जो इथोपिया में फिर शुरू हुआ है, ये खतरा है इथोपिया के लिए, जैसे somalia में खतरा था, जिस तरह sudan में खतरा रहा है।
क्योंकि दोनों sudan और इथोपिया की तो सीमाएं भी मिलती हैं और दोनों ही जगह तकरीबन एक ही स्थिति है।
somalia से भी, somalia से भी मिलती है, somalia से भी दोनों की इथोपिया की बॉर्डर मिलती है और somalia और इथोपिया के बीच में एक इलाका है पूरा जिस पे लेके बहस है दोनों में, एक कहाँ जाना चाहिए, somalia में, इथोपिया में। और इसीलिए इथोपिया की सेनाएं जो somalia में घुसे थे america के समर्थन में, इसका वजह यही था कि ग्रेटर सोमाली लैंड की जो एक कोशिश थी वहाँ पर आपका इथोपिया को एक हिस्से को मिला के somalia में, उसके खिलाफ। तो ये पुरानी इतिहास है, पर मेरा, मेरे हिसाब से जो सबक ये है कि सबको इससे सबक लेना चाहिए कि सब देश मिल के शांति की कोशिश करे तो हो सकता है। ये अगर ये कोशिश करे किसकी चलेगी किसकी नहीं चलेगी, तब जो है africa का हालत भी अफगानिस्तान जैसे होने वाला है कि जहाँ पर लड़ाई तो चलेगी 20 साल, पर जो है राष्ट्र बनना मुश्किल हो जाएगा। मेरे ख्याल से somalia में ये america कर चुका है, sudan और इथियोपिया में क्या होता ये देखने की बात है।
जी, तो बुनियादी तौर पर ऐसा लगता है कि अफ्रीका में, अफ्रीका महाद्वीप में और ख़ास तौर से अफ्रीका के जो सींग कहे जाते हैं, Horns of africa कहे जाते हैं, उन देशों में जिस तरह का दखल है, जिस तरह से america की अपनी पूरी निगाह और रणनीति रही है, वह वहाँ की जनता के लिए बहुत खतरनाक साबित हो रही है। अभी जो बुकर पुरस्कार मिला है जिस लेखक को, डैनम गेलगेट, उन्होंने बहुत एक अहम बात की जहां से मैं अपनी बात समाप्त करूंगी। उन्होंने कहा कि वह उस महाद्वीप के कही अनकही कहानियों को, नस्लवाद और आपसी लड़ाई की उन कहानियों को दुनिया के सामने रखना चाहते हैं जिनके बारे में बहुत कम बात हुई है। बहुत ज़रूरी है कि जो एथनिक लड़ाइयाँ दिखाई देती हैं, जो लड़ाइयाँ दिखाई देती हैं कि गृह युद्ध हो रहे हैं, लड़ाई चल रही है, उसके पीछे किनके मंसूबे काम कर रहे हैं, कहाँ से एजेंडा सेट हो रहा है, इस पर निगाह बनाए रखें। आप हमारे साथ बने रहिए, पड़ताल दुनिया भर की देखिए और लोगों तक पहुंचाइए ताकि अंतर्राष्ट्रीय परिघटनाओं पर पैनी नज़र बनी रहे, आपके साथ हमारी भी। शुक्रिया।